गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। और आज हमारी Ramdevra यात्रा का दिन पांचवा है तथा कल शाम को ही हम गांव Devmali में पहुंच गए थे और भोजन करके धर्मशाला में रुक गए थे। तथा आज सुबह हम भगवान देवनारायण जी के मंदिर के दर्शन करने ऊपर पहाड़ी पर जा रहे हैं। तो चलते हैं आगे। धर्मशाला से ही मंदिर तक जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, जो कि आप देख सकते हो। सीढ़ियों पर थोड़ा ऊपर चलने के बाद सीढ़ियों के बगल में कुछ मूर्तियाँ बनी दिखाई देती हैं, जो कि काफ़ी सुंदर है, आप देख सकते हैं। मंदिर काफ़ी ऊंची पहाड़ी पर बना हुआ है तथा मंदिर के रास्ते में आप पत्थर की शिलाएं देख सकते हैं, जिनके बीच में से होकर रास्ता बना हुआ है जिस पर हम जा रहे हैं। ये माता साड़ू जी की छतरी बनी हुई है जो सबसे ऊपर बनी हुई है। और अभी हम पहाड़ी के टॉप पर हैं जहाँ पर मंदिर बने हुए हैं। यहाँ पे सभी श्रद्धालु मंदिर के दर्शन करने आए हैं, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ से पूरे Devmali गांव का व्यू दिखता है और आप देख सकते हो कि इस गांव में एक भी पक्का घर नहीं बना हुआ है। यहाँ की मान्यताओं के अनुसार यहाँ पे कोई व्यक्ति पक्का घर नहीं बनाता है और सभी के कच्चे घर बने हुए हैं, जो कि आप देख सकते हो। तथा इस गांव में सभी व्यक्ति मिट्टी और पत्थर से अपना घर बनाते हैं। और ये श्री सवाई भोज जी का मंदिर बना हुआ है जहाँ पर हम दर्शन कर रहे हैं। अब मंदिर से दर्शन करके अब हम नीचे जा रहे हैं। तो आप यहाँ का व्यू देख सकते हैं, काफ़ी शांति भरा वातावरण है। और अब चलते हैं आगे।
और अब हम ऊपर पहाड़ी पे मंदिर के दर्शन करके थोड़ा नीचे भूना जी के मंदिर के दर्शन करने आ गए हैं। और अब भूना जी के मंदिर के दर्शन कर और ये भूना जी का मंदिर बना हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा बना हुआ है और आप देख सकते हैं यहाँ से व्यू। अब आप यहाँ से चारों तरफ का व्यू देख सकते हैं। तो फाइनली हम मंदिर के दर्शन करके नीचे आ चुके हैं और अब अब मैं आपको यहाँ से पहाड़ी का व्यू दिखाता हूँ जहाँ पर मंदिर बना हुआ है। अब यहाँ से पहाड़ी का व्यू देख सकते हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत है। और अब मैं आपको थोड़ा सा गांव का भी व्यू दिखाता हूँ। कुछ इस प्रकार के घर बने हुए हैं जो कि मिट्टी और पत्थर के बने हुए हैं तथा यहाँ पे कोई भी व्यक्ति पक्का घर नहीं बनाता, ऐसी मान्यता है। तथा सभी व्यक्तियों ने कच्चे घर बना रखे हैं जो कि आप देख सकते हो।